इंडिया पाटी के द्वारा गडबंदन से जुड़े विभिन विशों पर फैसला लेने के लिए मुझे अधिकरित किया गया है आज मैं दिल्ली भी वापस जा रहा हूं आज से वैसे पूर निधारित कई कारेकरम थे करपूरी धाम जाना था वहां पर जिस तरीके से करपूरी ठाकु किया गया आयोध्या से आया हूं मातासीता के दर्शन की उमीद रखता था पट्राजनितिक परिस्तितियों को देखते वे इन तमाम कारेकरमों को फिलहाल के लिए स्थागित करकर मैं भी दिल्ली जा रहा हूं भाजपा के शीष नितृत से निरंतरता में मैं संपर्क में वहाँ पर खुस नहीं है ठीक से नहीं चल रहा है गड़बंधन और इसी वज़ा से वह वापस आना चाहते हैं फिर से एक बार इंडिये के साथ सुना मैंने भी है और पिछले कई वर्षों में कई बार हम लोग यह सुन चुके हैं कि वो जिस गड़बंधन में हैं वहाँ पे सहज नहीं है और उन्होंने अपना गड़बंधन बतला तो लगबग पिछले एक दशक में देखें तो तीन चार बार ऐसा हो चुका है एक ब हमारा कर अंडिये में आते हैं तो उनका स्वागत करेंगे बहुत है बहुत अगर मगर अगर मगर के प्रशनों में हम लोग उलजेंगे तो बहुत से प्रशनों का जवाब निराधार देना पड़ेगा मुझे लगता है कुछ घंडों की बात है एक बास्तिती पूरी तरीक को सिखाया था कि सबसे उपर राष्ट है फिर पार्टी का है तो और अगर उसके बाद कुछ बचे तो विक्तिगत है की चिंता आपको करनी चाहिए जो भी निर्ने लिये जाएंगे वो प्रदेश के हित को मदे नज़र रखते हुए लोग जिन शक्ती पार्टी रामविला के जवाब देने से बहुत बहतर है कि स्तिती एक बार क्लियर हो जाए पार्टी भी अपना क्लियर स्टेंड रखेगी कि स्टेंड रखेगी